बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? हमारा आज का जो लेक्चर है वो कोड ऑफ CIVIL PROCEDURE में EXECUTION OF DECREE यानी कि इजरा डिग्री, जिस लफ्ज़ को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, डिक्री, उर्दू में उसके लिए क्या लफ्ज़ यूज़ होता है, डिग्री। CPC section two sub section two में हमने पढ़ा कि डिग्री क्या है, ये जो कंक्लूसिव डिटर्मिनेशन है किसी भी सिविल कोर्ट की, किसी भी सिविल मैटर की, सादा अल्फाज में हतमी आखिरी फैसला, सिविल कोर्ट का हतमी आखिरी फैसला वो क्या कहलाता है, डिक्री कहलाता है। ए और बी इनके दरमियान कोई भी डिस्प्यूट हुआ, कॉज ऑफ एक्शन अराइज हुआ, जिस कॉज ऑफ एक्शन की बेस पर ए ने अगेंस्ट बी एक सूट क्या किया, एक सूट क्या किया, इंस्टीट्यूट किया, कोर्ट ने उसको एडजुडिकेट किया। एडजुडिकेट करने के बाद at the end of the day A की फेवर में एक क्या पास कर दी, डिक्री। अब जब ए की फेवर में डिक्री पास की, उसके बावजूद जो बी है वो कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक ए को वो पर्टिकुलर प्रॉपर्टी हैंड ओवर नहीं करता, चाहे वो घर था, वो मनी थी, कुछ भी था। जो डिक्री ए की फेवर में पास की गई, बी उसको पूरा करने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट होता है जिसको कहा जाता है इजरा डिग्री का। क्या है, इजरा डिग्री या EXECUTION OF DECREE। अगला स्टेप आता है कि जी कोर्ट को आप कहते हैं कि जनाब जो डिक्री आपने पास की है इसको एग्जीक्यूट करवाएं, इस पर अमल दरामद करवाएं, अपने फ़ैसले के मुताबिक जो हुक्म आपने दिया था उस हुक्म के अकॉर्डिंग अपोजिट पार्टी को ऑर्डर करें कि वो वैसा ही करे, अपने कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करे, वो अमाउंट पे करे, या जो भी डिक्री का ऑर्डर है उसको एग्जीक्यूट करे। यहाँ पर सवाल दो तरह से पूछा जा सकता है। एक बार मैंने पेपर में सवाल दिया that how an order is executed, बड़े अजीब किस्म के जवाब सामने आए। सेक्शन 36 पढ़ लें तो आपको एक चीज़ क्लियर हो जाएगी that EXECUTION OF DECREE and order एक ही तरीक़ाकार है। 36 देखिएगा, The provision of this code relating to the execution of decrees shall, so far as they are applicable, be deemed to apply to the execution of the orders. So it means that the procedure of execution of decree is just like the execution of order. दोनों का सेम प्रोसीजर है, अलग प्रोसीजर नहीं है। आपसे अगर EXECUTION OF ORDER का पूछा जाए तब भी यही, EXECUTION OF DECREE का पूछा जाए तब भी यही है। अब यहाँ पे जो चेंज आया बेसिकली इसके साथ जो ऑर्डर डील करता है it's order 21, the lengthiest order of Code of Civil Procedure, more than 100 rules. वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ऑर्डर 21 रूल 10 जो ये स्टेट करता था कि after passing of decree the decree holder shall file an application for execution of decree, कि जनाब जो आपने फैसला किया था उसको भी आप क्या करवाएँ, एग्जीक्यूट करवा दें। बट थ्रू दिस अमेंडमेंट ये एप्लीकेशन का जो एक ऑप्शन था उसको ख़त्म किया गया और ये कहा गया whenever a decree is passed by a civil court it shall automatically, the proceeding shall automatically be converted into the execution proceeding and there is no need of filing a separate application for the execution of decree. तो अब क्या होगा, अदालत का फैसला हुआ, उसके बाद पहले आपने क्या करनी थी, EXECUTION की दरख्वास्त इजरा DECREE की। अब इजरा DECREE की दरख्वास्त आप नहीं देते, खुद ब खुद। अब होता क्या था उसमें, उसके लिए एक टाइम लिमिटेशन थी सिक्स इयर्स की, कि जिसमें आपने EXECUTION की दरख्वास्त देनी थी। इन केस कोई शख्स EXECUTION की दरख्वास्त ना दे सकता तो ऑटोमेटिकली उसकी जो DECREE थी वो लैप्स हो जाती और दोबारा वो रेस जुडिकाटा के प्रिंसिपल की बेस पर DECREE भी ना ले सकता और उसका जो राइट है वो हमेशा के लिए वेव ऑफ हो जाता कि जनाब आप इसको एग्जीक्यूट। और इस तरह बड़ी बार हुआ, किस तरह हुआ, मेरा ज़मीन का मुकदमा चल गया किसी के साथ, अदालत में गया नाइनटीन नाइन्टीज़ में, अदालत ने मेरे हक़ में क्या कर दिया, फैसला। मैंने अदालत का फैसला दिखा दिया, जनाब ये मेरे हक़ में फैसला, फाइनलिटी होगी, किस्सा ख़त्म होगी। बट मैंने जाकर उसको एग्जीक्यूट नहीं करवाया, रेवेन्यू रिकॉर्ड के अंदर उसको अपडेट नहीं करवाया। आज मामला हुआ तो पता चला कि स्टिल रेवेन्यू रिकॉर्ड तो पुराने बंदे के नाम पर था। जब दोबारा कोर्ट जाना चाहा तो नहीं जा सका क्योंकि उसमें गलती मेरी थी। बट अब तरीका चेंज हुआ, ऑटोमेटिकली जब भी कोई DECREE पास होगी तो वो एग्जीक्यूट एक डायरेक्ट मैकेनिज़्म के ज़रिए से होगी, आपको उसकी अलग दरख्वास्त पास करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो वेरी सिंपल, सिर्फ इतनी सी बात मैंने समझाई है। What is meant by execution of decree? किसी भी DECREE या ऑर्डर पर अमल दरामद करवाने के प्रोसेस को EXECUTION OF DECREE कहा जाता है। जैसे ही कोई सिविल कोर्ट DECREE पास करेगा, automatically the proceeding shall be converted into the execution proceeding, separate application की ज़रूरत नहीं है। द फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके जहन में होगा, that which court will execute the decree. सबसे पहला सवाल ये बनता है कि जनाब सर ये बताएं हमें कि what is meant by the executing court. कौन सी कोर्ट?
Executing court. The executing court means the court that executes the decree, and normally it is the court that passes the decree. ये कौन सी अदालत होती है? That passes the decree. The court which passes the decree itself executes the decree. Normally यही होता है, the court which passes the decree. लेकिन अब क्या ऐसा हो सकता है कि लाहौर में DECREE पास हुई हो और उस शख्स के पास लाहौर में सफिशेंट प्रॉपर्टी ना हो for the discharge of the DECREE? Possible है कि नहीं है? है। इन this case EXECUTION उसकी मुल्तान में ज़मीन है जनाब, वहाँ पे अब हो सकती है। तो यहाँ से एग्जीक्यूटिंग कोर्ट क्या करेगा, जो जिसने अदालत ने क्या किया है, DECREE पास की है, आप उसको दरख्वास्त देंगे। कौन दरख्वास्त देगा इसको? आप means who are you, the decree holder shall apply for the transfer of EXECUTION. And what's the main ground of transfer of EXECUTION? If the decree cannot be executed by the court which passed it, because क्या रीज़न कि कोई भी प्रॉपर्टी उसकी नहीं है या properly the decree cannot be satisfied in that particular area, ऐसी सूरत में तो ये जो अदालत है ये DECREE को ट्रांसफ़र करेगी कहाँ पे, जहाँ पर उसके पास सफिशेंट प्रॉपर्टी मौजूद है ताकि इस DECREE को वहाँ पे एग्जीक्यूट किया जा सके। तो which court may execute the decree? The court which have pass the decree as well as the court to whom the decree has been transferred for execution. दोनों अदालतें DECREE को एग्जीक्यूट कर सकती हैं। ये पॉइंट क्लियर हुआ? दोनों अदालतें DECREE को एग्जीक्यूट कर सकती हैं। Powers of the executing court, चाहे वो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ये हो चाहे एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ये हो, बोथ हैव सेम पावर्स। क्या इसके पास पावर है टू ट्रांसफर द EXECUTION? ठीक है, अगर यहाँ पर भी कोई ऐसा इशू बने, even this court may also transfer the EXECUTION proceeding. एक कंसेप्ट मुझे ज़रा जल्दी से बताइएगा आप सब लोग। आर्डर 39 रूल 1-2 की एप्लीकेशन कब दी जाती है? कब दी जाती है? सूट क्यों? कोई शख्स प्रॉपर्टी को अलाइनेट ना करे, डिस्ट्रॉय ना करे, डिस्ट्रक्ट ना करे, प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए यही मकसद है ना। ठीक हो गया। क्या हमारी प्रोसीडिंग जब DECREE पास हो गई, DECREE कहाँ पे पास हुई, किस शहर में पास हुई? लाहौर में। मुल्तान में हम इसकी EXECUTION ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, फ़ौरन हो जाएगी? पहले क्या करेंगे? दरख्वास्त, फिर क्या होंगे? नोटिस, फिर कौन आएगा? अपोजिट पार्टी, फिर क्या होगा? आर्ग्यूमेंट होगा, फिर क्या होगा? फैसला। उस फैसले पे फिर क्या हो सकता है?
अपील हो सकती है, अगर अपीलेबल है, रिवीजन हो सकती है। इस दौरान क्या होगा? जजमेंट डेटर अपनी मुल्तान की प्रॉपर्टी को सेल आउट करके साइड पे हो जाएगा। हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है। बट the main issue कि यहाँ पर EXECUTION के साथ हम थर्टी नाइन वन टू तो दे ही नहीं सकते, वो तो at the time of institution of the suit है। तो क्वेश्चन ये है कि उस शख्स की जो प्रॉपर्टी मुल्तान में, अब जब EXECUTION ट्रांसफ़र हो जाएगी तो automatically the court will have the power कि वो उसको स्टे करे till the execution of the decree. But execution proceeding Lahore में पेंडिंग है, आप कहते हैं जनाब इस दौरान मे पॉसिबल वो बंदा अपनी प्रॉपर्टी को क्या करे, बेच दे। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है सिविल जस्टिस का, पेपर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, under section 46 of code of civil procedure which is called precept. क्या कहलाता है? What is meant by precept? Precept अगर सादा आसान तरीन अल्फाज, प्रीसेप्ट वही है जैसे आर्डर 39 रूल 1 2 है। क्या मतलब हुआ? 39 1 2 में क्या किया था? रोका था ना। यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही आप दरख्वास्त देंगे ट्रांसफ़र की, आप कहेंगे जनाब जैसे ही ये दरख्वास्त को उसको पता चलना है ना कि मैं मुल्तान में प्रोसीडिंग को ट्रांसफ़र करवा रहा हूँ, उसने फ़ौरन क्या करना है, उसने फ़ौरन अपनी प्रॉपर्टी को वहाँ से बेच देना है। तो अब क्या करें जनाब, मुझे फ़ौरन आप प्रीसेप्ट जारी करें, किसके नाम? मुल्तान की अदालत के नाम के, भाई ये आपकी तरफ EXECUTION प्रोसीडिंग अभी पेंडिंग है, जब तक आपको ये EXECUTION प्रोसीडिंग रिसीव ना हो जाए, ट्रांसफ़र ना हो जाए, ये प्रीसेप्ट आपको जारी किया जा रहा है कि टिल then इस जजमेंट डेटर की फलां फलां प्रॉपर्टी मौजूद है, उसको आप वहीं पे क्या कर दें, स्टे करें कि वो प्रॉपर्टी को बेच ना सके for a period of 2 months, 60 days के लिए ये प्रीसेप्ट है। और अगर ये प्रोसीडिंग ट्रांसफ़र वाली जो है 60 डेज़ में पूरा ना हो तो फर्दर दिस पीरियड में भी एक्सटेंडेड, जो एक रीजनेबल टाइम है उसके लिए एक्सटेंड किया जा सकता है। What is meant by precept? Precept का कंसेप्ट कहाँ पे आएगा? During the transfer of the execution of decree. अगर आपको ये है कि एग्जीक्यूटिंग कोर्ट के प्रेमिसेस में जो उसकी जुरिस्डिक्शन में जो उसकी जगह है, वो शख्स अपनी प्रॉपर्टी को सेल आउट ना कर ले, तो उसको सेल आउट करने से रोकने के लिए until and unless the transfer of execution proceeding is completed, आप क्या करते हैं, एक प्रीसेप्ट अंडर सेक्शन 46 जारी करवाते हैं इस सेम मकसद के लिए। और for the sake of execution of decree section 47 क्या कहता है, वो कहता है जी जनाब जितने भी क्वेश्चंस कि किस तरह इस DECREE को एग्जीक्यूट किया जाए जो अराइज होंगे, it shall be settled by the executing court and not by a separate suit. Again section 9 पढ़ लें, किसी को याद हो, जब हमने कहा था इंप्लाइड आर एक्सप्रेस क्या होंगे, बार, तो for the sake of execution proceeding a separate suit is barred, यह फाइल नहीं किया जाएगा। And all the questions Arising during the execution of decree shall be settled by the executing court. कुछ इसमें ऐसे भी सेक्शन है जो अभी हमारे यहाँ वो होने नहीं चाहिए। ब्रिटिश डिग्री को कैसे एग्जीक्यूट किया जाएगा, ये दो तीन और बातें हैं, वो स्टिल हमारे लॉ का हिस्सा है, बट वो इग्नोरेबल है क्योंकि वो हमारे प्रैक्टिस में नहीं आते। कुछ थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर हुआ, जो पहला स्टेप अभी हमने पढ़ा है। एक तो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट का पता चलना चाहिए, ट्रांसफ़र ऑफ एग्जीक्यूशन का, जिसको एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग ट्रांसफ़र की जाए उसकी पावर्स का, उसके बाद प्रीसेप्ट का, और जो मामलात एग्जीक्यूशन के दौरान आएंगे उनका। अब किताब खोलें, 36 से स्टार्ट। 36 तो मैंने आपको बता दिया क्या है जी। 36 प्रोसीजर क्या है, सेम किसका, ऑर्डर और डिक्री का। Definition of court which pass the decree, वो कौन सी अदालत है जिस जिसने डिक्री पास की। The execution expression court which pass the decree or word to that effect shall in relation to the execution of the decree unless there is anything repugnant in the subject or context be deemed to include where the decree to be executed has been passed in exercise of the appellate jurisdiction, the court of the first instance. अब अगली बात, अगली बात दोबारा इसको पढ़ें, सवाल पहले सुन लें, जवाब यहाँ से पढ़ेंगे। सवाल क्या है? सिविल कोर्ट, पहले मुकदमा कहाँ पे इंस्टीट्यूट होगा? सिविल कोर्ट। सिविल कोर्ट ने प्लेंटिफ के हक में फैसला कर दिया, डिफेंडेंट के पास क्या ऑप्शन है? अपील की। अपील में कोई फैसला हो गया। फिर एग्रीव्ड पार्टी के पास क्या ऑप्शन है? अपील या रिवीजन, हाई कोर्ट। फिर कहाँ तक ऑप्शन है? Supreme court. तो क्वेश्चन is this कि जब कोई फैसला appellate court, revisional court, supreme court ने उसका फैसला किया, which court shall execute the decree?
जो पेरेंट कोर्ट होगा जहाँ पे इंस्टीट्यूट
ये 37 ए क्या कहता है? The court of the first instance. क्या कहता है? The court of the court of the first instance. इसने इसलिए सिविल नहीं कहा क्योंकि कुछ मुकदमे जैसे ऑर्डर 37 है, for the order 37 the court of first instance is district court, whereas for all other suits the court of first instance is civil court. But the suit may be instituted either in the high court. अगर हाई कोर्ट में इंस्टीट्यूट हुआ तो high court shall be the court of first instance. So the decree is always executed by the court of first instance. जहां पे मुकदमा ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में सुना जाएगा वो एग्जीक्यूट करेगा, not the appellate court. Point one clear. Number two, where the court of the first instance has ceased to exist and to have, और अगर ऐसा हो गया फॉर एग्जांपल कि वो court of the first instance अब है ही नहीं, ऐसा तो हो सकता है ना, जब अपील तक बात पहुंची वो अदालत वहाँ से ख़त्म कर दी गई, मर्ज कर दी गई, कुछ नया वहाँ पे मामला हो गया, तो ऐसी या वो उस जगह को किसी और इलाके में दे दिया गया, इस तरह हो जाता है। तो ऐसी सूरत में जो नई अदालत जिसकी जुरिस्डिक्शन में वो एरिया आएगा वहाँ पे वो एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री कर दी जाएगी। 38, court by which a decree may be executed, मैंने आपको बताया था कौन सी अदालत कर सकती है, दो, कौन कौन सी? Decree may be executed either by the court which passed it or by the court to which it is sent for execution. तो क्यों मे दिया? क्योंकि ऑप्शन कितनी है? दो। जहां पे ऑप्शन दो होंगी वहां पे क्या आ जाएगा? मे आ जाएगा। 39 क्या कहता है जनाब? 39 कहता है ट्रांसफर ऑफ डिक्री जनाब।
The court which passed the decree may on the application of the decree holder send it for the execution. तो मैंने आपको बताया the court which pass the decree on the application of decree holder ये सेंड करेगा। डायरेक्ट आप जाके इधर दरखास्त नहीं देंगे, आप किसको देंगे? The court which passed the decree, उसको दरखास्त देंगे। If the person against whom a decree is passed actually or voluntarily resides or carries on business or personally works for gain within the local limits of the jurisdiction of such other court. अगर आप कहें कि जनाब ये जो मेरा डिफेंडेंट है, जो जजमेंट डेटर है, वो वहाँ पे रहता है, वहाँ पे उससे पर्सनल ओबीडियंस पॉसिबल है, वहाँ पे उसकी प्रॉपर्टी है, वहाँ पे वो कारोबार करता है, तो डिक्री को क्या कर दिया जाएगा? ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा for the execution to the jurisdiction of such court. If such person has no property within the local limits of the jurisdiction of the court which pass the decree sufficient to satisfy such decree and has property within the local limits of the jurisdiction of such court, तो या फिर उसकी लाहौर में वो सफिशिएंट प्रॉपर्टी नहीं थी और सफिशिएंट प्रॉपर्टी उसकी कहाँ पे थी? मुल्तान में। तो कब कब ग्राउंड्स ये क्या है? These are the grounds for what? Grounds of transfer. किस चीज़ का ट्रांसफ़र जनाब? ट्रांसफ़र ऑफ EXECUTION. कौन कौन सा ग्राउंड जनाब? नंबर वन पे क्या हुआ कि अगर वो क्या है कि अगर वो वहाँ पे रिजाइड करता है या कोई क्या करता है गेन के लिए या कोई भी ऐसा काम, उसकी पर्सनल ओबीडियंस पॉसिबल है, या उसकी सफिशेंट प्रॉपर्टी उस अदालत की लिमिट में नहीं है जहाँ डिक्री पास हुई और वहाँ पे है जहाँ पर वो डिक्री को ट्रांसफ़र करवाना चाहता है, वहाँ पे है। If the decree directs the sale or delivery of immovable, अगर डिक्री में ही लिखा हुआ कि जिसकी फलानी प्रॉपर्टी भी बेचें फलां प्रॉपर्टी भी बेचें, तो डिक्री के EXECUTION को क्या कर दिया जाएगा? ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। The court, if the court which pass the decree considers for any other reason, और अगर अदालत किसी भी वजह से ये ज़रूरी समझे तो the court which pass the decree may of its own motion. दूसरी बात यह है कि डिक्री होल्डर की दरख्वास्त पर भी, और एक और ऑप्शन क्या आ गई, ऑन इट्स, ये ऑन इट्स ओन मोशन का कोर्ट रीज़न देगा कि क्यों अदालत इसकी EXECUTION को किसी और अदालत के ज़रिए से करवाना चाहता है। रीज़न देने के बाद the decree shall be transferred for the execution. तो जनाब फोर्टी क्या है? Transfer of decree to court in another province. Where a decree is sent for execution in another province, it shall be sent to such court and executed in such manner as may be prescribed by rules in force in that province. अगर कोई भी डिक्री सेंड की जाती है for execution in another province, तो उस जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कंजुगल राइट्स की डिक्री की, तो पंजाब में it can not be executed, ख़त्म कर दिया हमने। सिंध में still it can be executed. तो आप क्या करेंगे, उसको अगर भेजते हैं तो अगले सूबे के असूल देखने हैं, जो सेंडिंग सूबा है उसका असूल आप नहीं देखेंगे। Forty one, results of execution proceeding to be certified. जब आपने किसको भेजा, actually the court which pass the decree Lahore की अदालत है, आपने कहाँ भेजी? मुल्तान। मुल्तान की अदालत इसको एग्जीक्यूट करती है नहीं करती, जो भी इशू है वापस सर्टिफाई करेगी जी हमने आपकी डिक्री को एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट नहीं किया। जो भी रिज़ल्ट होगा जो जिस अदालत को की जाएगी कोई भी डिक्री ट्रांसफ़र, वो रिज़ल्ट को सर्टिफाई करेगा। किसको सर्टिफाई करेगा? To the court which sent the decree for the execution.
Power of the court in executing transfer decree, वो आपको मैंने बताया जनाब, the executing court shall exercise the same powers as the court which pass the decree. कौन कौन सा वो कर सकता है, उसकी इंस्टॉलमेंट कर सकता है, उसमें देख सकता है, कोई ऑब्जेक्शन सुन सकता है, उसके अलावा वो आगे फर्दर ट्रांसफ़र करना चाहे तो ट्रांसफ़र कर सकता है। कौन कौन सी पावर जनाब? Power under section 39 to transfer the decree. तो सबसे पहले उसने कहा कि जो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट की पावर को डिस्कस करना चाहते हैं जनाब आप, उसने कहा जी जी पावर ऑफ एग्जीक्यूटिंग कोर्ट्स जो हैं वो कौन कौन सी हैं। उसने कहा जी कि सबसे पहले जो पावर ऑफ एग्जीक्यूटिंग कोर्ट की अगर आप बात करें तो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट के पास पहली पावर है ट्रांसफ़र ऑफ एग्जीक्यूशन। मतलब क्या हुआ कि फर्दर किसी और अदालत में भी ट्रांसफ़र करना चाहें तो अंडर सेक्शन 39 वो क्या कर सकता है, एग्जीक्यूटिव। आपने क्या किया, लाहौर से कहाँ ट्रांसफ़र करवाया, मुल्तान। मुल्तान कहाँ ट्रांसफ़र करेगा उसको, खानेवाल, किसी और जगह जहाँ पर उसकी प्रॉपर्टी है वहाँ ट्रांसफ़र किया जा सकता है। Power under sub section 1 of the section 50 to permit execution to proceed against the legal representative of a deceased judgment debtor. Section 50 की पावर, लीगल रिप्रेजेंटेटिव। देखें डिग्री तो पास हुई थी किसके खिलाफ, किसी खास शख्स के खिलाफ। अगर उसकी डेथ होगी तो डेफिनेटली उसको कौन एग्जीक्यूट करेगा, उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव। तो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट भी लीगल रिप्रेजेंटेटिव से एग्जीक्यूट करवा सकता है और जिसको ट्रांसफ़र की जाए वो भी एग्जीक्यूट करवा सकता है। लेकिन एक चीज़ क्लियर कर लें, that legal representative is responsible, is liable for the execution of decree only up to the extent of that amount जो कि उसको रिसीव हुआ है उस शख्स से जो डिसीज्ड है। एक बेटा अपने बाप की डिग्री को एग्जीक्यूट करवाएगा, अगर उसके बाप के ख़िलाफ़ फैसला हुआ है तो बेटा एग्जीक्यूट करवाएगा only up to the extent of his share in the inheritance. अगर उसकी कोई पर्सनल प्रॉपर्टी है, he is not liable for the execution of the decree of his father, क्योंकि वो उसका ज़िम्मेदार नहीं है। ये असूल हम कहाँ पे चल के पढ़ेंगे, सेक्शन 50 में। सिंपल यहाँ पे हमने क्या पढ़ना है, the executing court has power कि वो एग्जीक्यूशन कराए from the judgment debtor or his legal representative. और legal representative means a person who represents the estate of the deceased person. तो ये सवाल आएगा कब, जजमेंट डेटर की डेथ के बाद, उससे पहले तो ये सवाल आएगा नहीं। C, power under sub section 152 to correct clerical arithmetical error, 152 है जनाब, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा कि जजमेंट किसी भी तरह नहीं अल्टर होती, सिर्फ अगर कोई उसमें क्लरिकल या अरिथमेटिकल एरर है। आप सब लोगों ने सीपीसी में एक पावर आगे चल के पढ़नी है, और बार बार जो प्रैक्टिकल वाले लोग हैं वो तो बड़े बेहतरीन तरीके से 151 से वाकिफ़ हैं। 151 को अगर किसी को ताश की समझ आती हो तो मैं कहता हूँ कि कार्ड्स खेलेंगे भी किसी ने आप में से?
कार्ड्स खेले हैं कभी? ये मोबाइल पे गेम में खेलने वाले क्या जाने कार्ड्स क्या है। और वो भी एक दिमाग को तेज़ करने के लिए बड़ा एक ज़रिया था। जो लोग कभी अपनी जवानी में कार्ड्स खेलते थे ना, कभी आप उनके साथ बैठे तो वो बड़ी जल्दी चीज़ों को कंक्लूड करते हैं। ये बहुत एक, उसमें सारा दिमाग आपका इस्तेमाल होता है। किसी ने खेले कभी कार्ड? हाँ? वो तुमने बेगम खेली होगी, भाभी खेली होगी, किसी ने रिम्मी खेली है कभी? ताश वाला वो होगा जिसने रिम्मी खेली होगी। किसने कभी खेली है रिम्मी? अब सबके मुँह खेली है रिम्मी तुमने? जोकर क्या होता है? बस इसका मतलब इसने भी रिम्मी कोई नहीं खेली। जिसने रिम्मी खेली उसको पता है कि जोकर क्या होता है।
बावन गेमें थी बावन पत्ते हैं बावन
हाँ तो मैंने रिम्मी गेम का ही नाम लिया, मैंने कोई और किसी चीज़ का तो नाम नहीं लिया। खैर छोड़े, फिर जिसको समझ नहीं उसको नहीं।
तेरह तेरह की
सिंपल इतना सा सिर्फ समझ लें कि section 151 is the inherent power of the court, कि जहाँ पर कोई भी चीज़ रिटन फॉर्म में लॉ में मौजूद नहीं है तो वहाँ पर आप अदालत को दरख्वास्त देते हैं। आज किसी ने वैसे मुझसे ये क्वेश्चन पूछा, मैंने आज रात इस पर काम करना है, अगर आप देखिएगा तो आप मुझे बताइएगा। वो ये था कि all the civil courts, all the civil courts means civil जज, डिस्ट्रिक्ट जज and high court has inherent power, have inherent power under section 151 of the Code of Civil Procedure. But under section 561A only High Court has the power, inherent power, और किसी के पास नहीं है क्रिमिनल मैटर्स में। तो क्वेश्चन उसने ये रेज किया कि अगर हम सेशन जज की इनहेरेंट पावर को इन्वोक करना चाहते हैं तो किस प्रोविजन में कर सकते हैं? ये जवाब इसका आप लोग मुझे बताएंगे। सेशन जज की इनहेरेंट पावर किस सेक्शन के तहत इन्वोक की जा सकती है? लेकिन यहाँ पे क्या चीज़ है, बेसिकली कोई जजमेंट थी, नाम क्या तुम्हारा पूरा जल्दी बताओ। हाँ, शायद सनफ अली मुर्तज़ा।
शाहिद मुर्तज़ा अली मुर्तज़ा।
अगर तुम मुकदमा करो और फैसला हो जाए अली मुर्तज़ा सन ऑफ शाहिद मुर्तज़ा, तो क्या ये कोई बंदा एग्जिस्ट करता है? तुम्हें तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा ना, उलट हो गया ना नाम। तो इसका मतलब ये, लेकिन ये हुआ क्या है, ये है एक क्लरिकल मिस्टेक। तुमने मुकदमा किया 10 एकड़ 5 कनाल का, फैसला हुआ 5 एकड़ 10 कनाल, हक तुम्हारा वो था, ये होगी अरिथमेटिकल मिस्टेक। तो ऐसी मिस्टेक जो डिफाइंड है कि ये बेसिकली सिर्फ मिस्टेक की हद तक है, इसमें किसी का राइट इन्वॉल्व नहीं है, तो कोर्ट के पास इख्तियार है अंडर सेक्शन 152 कि वो ऐसी किसी भी गलती को क्या कर सके, दुरुस्त। तो मीन वाइल एग्जीक्यूटिंग कोर्ट भी क्या कर सकता है अंडर सेक्शन 152 किसी भी डिक्री की जो गलती है उसको क्या कर सकता है, दुरुस्त कर सकता है। उसके लिए सेपरेट सूट की ज़रूरत आपको नहीं होती। उसके बाद जनाब पावर अंडर रूल 16 of the order 21 to recognise the assignment of a decree. Assignment of a decree क्या होता है जनाब? Recognise assignment of the decree, ये भी पावर है। क्या है? Recognise assignment of decree.
ये सवाल मैंने दिया था पेपर में एक, what is the difference between the transfer of decree and assignment of decree. सवाल क्या है? Transfer of decree and assignment of decree. Transfer of decree, I am the decree holder और मैं खुद डिक्री को एग्जीक्यूट करवाना चाहता हूँ, but the execution is not possible in Lahore. तो जब मैं मुल्तान में लेकर गया तो ये क्या किया मैंने? मैं खुद लेकर गया, मैं खुद लेकर गया। This is called the transfer of decree. अब डिक्री लाहौर में ही है for the sake of argument, but I am going abroad, जा रहा हूँ मैं यूके छोड़ के पाकिस्तान, बस आप लोग अपना कोर्स वोर्स खुद ही पूरे करते रहिएगा। तो अब उसमें क्या है, उसमें ये है कि एक डिक्री मेरे हक में आ चुकी है, मैं तो बाहर चला जाऊँगा तो एग्जीक्यूट कौन करेगा जनाब। तो फिर मैं क्या करता हूँ, मैं वो डिक्री किसी को असाइन करता हूँ कि ऑन my behalf आप ये डिक्री को क्या करवाएं, एक ये असाइनमेंट है। इनफैक्ट यहाँ पर भी असाइनमेंट की इतनी ख़ास ज़रूरत नहीं पड़ती। असाइनमेंट का एक और कंसेप्ट मेन है, और वो मेन कंसेप्ट क्या है वो आगे चलकर हम पढ़ेंगे असाइनमेंट के हवाले से। वो ये है कि शाहिद ने मुझसे पैसे लेने हैं। अब शाहिद ने क्या करना है मुझसे, मेरा और शाहिद का कोई और मामला है, एक्स वाई जेड हमारा कोई आपस में मामला है, और शाहिद ने मुझसे क्या लेने हैं पैसे। मेरा शुएब के साथ कोई और मामला है, ठीक है, यहाँ पर मैंने शुएब से पैसे लेने हैं, मैं इसके खिलाफ मुकदमा करता हूँ और मैं क्या हूँ, डिक्री होल्डर। ये अपील में चला गया तो मुझे पैसे मिलेंगे या डिक्री की अपील के बाद मिलेंगे? अपील के बाद मिलेंगे। अब शायद मुझे तंग कर रहा है, मैं कहता हूँ मियाँ यार ये देख, ये डिक्री मेरे हक में है, तू जान और ये केस लड़ मेरा भाई, ये पकड़, जो भी फैसला होगा ये चीज़ किसके हक में आई, तेरे हक में, मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं डिक्री तुम्हें असाइन करता हूँ after the final order of the court. ये बंदा उसको क्या करवाएगा, एग्जीक्यूट करवाएगा, मेरा कोई भी हक उसमें नहीं होगा। ये क्या कहलाता है, assignment of decree. Assignment of decree और ट्रांसफ़र ऑफ डिक्री में क्या होता है, decree is transfer from one court to another court for execution, and in assignment the decree is transferred from one decree holder to another person on behalf of the decree holder, जो उसकी क्या क्लेम करेगा, एग्जीक्यूशन क्लेम करेगा। Power under sub rule 2 of 50 of order 21 to grant leave to decree holder to proceed against a person not already recognized as a partner in a firm in execution, and power under clause B of the sub rule 1 of rule 53 of order 21 to give notice of attachment of the decree passed by another court. तो ये आर्डर 21 में जाके मज़ीद हम इस रूल्स को और भी पढ़ेंगे कि ये क्या क्या उसमें रूल्स डिस्कस हुए हैं, बट सिंपल यहाँ पर हमने क्या कहा, कुछ पावर्स पढ़ी किसकी, एग्जीक्यूटिंग कोर्ट की। 43 वही है जनाब, execution of decree pass by British court in places to which this part does not extend or in the foreign territory. I think so कि इसको अब क्या हो जाना चाहिए, ओमिट हो जाना चाहिए, बट स्टिल ये चीज़ चल रही है।
उसके बाद एक जजमेंट है इस पे court in Pakistan has no jurisdiction to transfer a case to a court outside Pakistan. Pakistan की अदालत EXECUTION को आउटसाइड द पाकिस्तान ट्रांसफ़र नहीं कर सकती। यही वो बेसिक रीज़न है कि जिसकी वजह से आप जो भी मामलात नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ हुए उनकी EXECUTION किसी और मुल्क से क्लेम नहीं कर सकते। 44 ओमिटेड है। उसके बाद आगे फिर यूनाइटेड किंगडम वाले कोर्ट हैं, रेसिप्रोकेटिंग टेरिटरीज को कोई ज़रूरत नहीं है, ये ख़त्म हो चुके हैं आलमोस्ट। आप आ जाएं जनाब 45 की तरफ,
फोर्टी फोर ए की अमेंडमेंट भी है पंजाब।
वो भी सेम इसी के साथ मिलती जुलती है। रेसिप्रोकेटिंग टेरिटरीज़ है या यूके की डिग्री है, कोई इसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं, एप्लीकेबल नहीं है ये चीज़ें। आगे मेन इसमें 46 आ जाता है, प्रीसेप्ट है। प्रीसेप्ट का कंसेप्ट आपको मैंने पढ़ाया, upon the application of the decree holder क्या होगा जनाब, the court which pass the decree may whenever it thinks fit issue a precept to another court which would be competent to execute such decree to attach any property belonging to the judgment debtor and specified in the precept. The court to which precept is sent shall proceed to attach the property in the manner prescribed in regard to attachment of the property in execution of the decree, provided that no attachment under the precept shall continue for more than 2 months. तो कितने अरसे के लिए अटैचमेंट हो सकती है? 2 मंथ। ये किस दौरान होती है? जब किसी अदालत को DECREE ट्रांसफ़र की जा रही हो, इस दौरान उसको रोकने के लिए कि आप ये एक ऑर्डर है कि आप इस प्रॉपर्टी को मज़ीद किसी और की तरफ ट्रांसफ़र मत कीजिए। And last question, question determined by the court executing the decree. कोई भी जो क्वेश्चन होगा relating to the satisfaction, 47 की बात कर रहा हूँ, सेटिस्फेक्शन, डिस्चार्ज या execution of decree, it shall be determined by the executing court and not by a fresh suit. अदालत अगर ज़रूरी समझे तो किसी EXECUTION की प्रोसीडिंग के हवाले से अगर वो कहे तो कोई ना कोई उसके ऊपर कोर्ट फीस या सेपरेट सूट का ऑर्डर वो कर सकती है कि नहीं ये चीज़ अलग है, इसको आप सेपरेट सूट से करवाएं जाके यहाँ पे एडजस्ट आप इसको ना करवाएं। ये सारी पावर्स किसकी हैं? एग्जीक्यूटिंग कोर्ट की हैं। तो ये कुछ बेसिक हमारी इन्फॉर्मेशन थी for the execution of decree. आगे हम इसके पढ़ेंगे मोड्स ऑफ EXECUTION क्या हैं और फीमेल के अरेस्ट वगैरह के बारे में पढ़ेंगे। EXECUTION में कौन कौन सी प्रॉपर्टी को अटैच किया जा सकता है, किस प्रॉपर्टी को सेल आउट किया जा सकता है, ये रिमेनिंग हमारे इंशाल्लाह जो भी नेक्स्ट लेक्चर होगा इसके हवाले से वहाँ पे पढ़ेंगे। आज हमने 36 से 47 तक बेसिकली इसमें transfer of execution and the powers of the execution court और उसके बाद मेन क्वेश्चन था प्रीसेप्ट की सूरत में कि प्रीसेप्ट क्या होता है और किस तरह जारी किया जाता है। यहाँ तक कोई सवाल है तो आप लोग पूछ सकते हैं।
ये जो सेक्शन फोर्टी सिक्स।